बिना कॉन्फ़िग और GFX tool के BGMI के अंदर आप ग्राफिक्स को कैसे इंप्रूव करोगे वो आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूँ। ये चीज़ 100% सेफ है, इससे आपके BGMI अकाउंट पर कभी भी बैन नहीं लगेगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट ट्रिक के लिए अपने फ़ोन के सेटिंग ऑप्शन में जाओ, उसके बाद आपको डिस्प्ले के अंदर जाना है। तो भाई आपको यहाँ पे डिस्प्ले कलर मोड करके एक फीचर मिलता है, उसके अंदर जाके आपको सिंपली डिस्प्ले कलर को विवेट पे सेट कर देना है। बट अगर आपके फ़ोन पर ये फीचर आपको नहीं मिल रहा है तो आप डिस्प्ले के अंदर चेकआउट करो, आपको डेफिनेटली कलर स्कीम करके एक फीचर मिलेगा, उस पर जाकर भी आपको यहाँ पे ऑटो पे इसे सेट कर देना है। उसके बाद आप देखना आपके फ़ोन पर कलर्स ना काफ़ी ज़्यादा पंची हो जाएगा। देन आप BGMI को प्ले करोगे ना तो आपको एक प्रीमियम फील आने वाला है एंड ग्राफिक्स आपका पहले से बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा जस्ट इस सेटिंग को अप्लाई करने से। सेकेंड ट्रिक इसके आपको जस्ट नीचे ही मिलता है जो कि है डिस्प्ले टेम्परेचर। इसे आपको डेफिनेटली चेकआउट कर लेना है एक बार कि कस्टम पे है या फिर कस्टम का ऑप्शन आपके फ़ोन पर नहीं है। अगर कस्टम है तो भाई उस पर आप जाकर यहाँ पे ब्लू को सिलेक्ट कर दो, या फिर अगर आपके फ़ोन पर कस्टम नहीं है तो भाई इसे आप कूल पे सेट रखना तो भी आपको काफ़ी हेल्प मिल जाता है। एंड विवेट एंड कूल पे सेट करने के बाद कलर्स में एकदम जान जान आ जाता है, जिससे आपके फ़ोन पर मूवीज़ देखते टाइम या फिर BGMI को खेलते टाइम ना आपको अलग ही लेवल का एक्सपीरियंस मिलने वाला है। थर्ड ट्रिक से BGMI के अंदर टेक्सचर्स को आप काफ़ी ज़्यादा स्मूथ कर सकते हो एंड इससे FPS भी थोड़ा बहुत इंप्रूव हो जाएगा। इसके लिए आप सेटिंग ऑप्शन में जाकर एडिशनल सेटिंग में जाएंगे तो आपको यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन मिलेगा, उस पर जाकर आपको एक सेटिंग फाइंड करना है जो कि है force four X M S double A. इसे आप एनेबल कर दोगे तो भाई गेमिंग टेक्सचर्स काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगने लगता है एंड इससे गेमिंग ग्राफिक्स के साथ साथ FPS में भी आपको काफ़ी ज़्यादा फ़र्क देखने को मिलेगा। एंड ये वाला सेटिंग हर एक गेमर्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो भी विदाउट एनी एप्लीकेशन आपको मिल रहा है। इस चीज़ को आप डेफिनेटली करके देखना, आपको बहुत हेल्प मिलेगा।
तो भाई इस वाले वीडियो को अपने हर एक दोस्तों के साथ शेयर कर दो जो भी BGMI खेलता हो, और इस वाले वीडियो पे एक लाइक करके technomind ujjwal चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। पास में दिए गए बेल आइकन को भी दबा दे ताकि आपको हर एक वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाए।
अब ट्रिक नंबर फोर देखो भाई, आपको BGMI इंस्टॉल करने के बाद ही ना ओपन जब भी आप करोगे तो आपको ये ऑप्शन दिखाया जाएगा कि आप कम साइज़ वाला रिसोर्सेज पैक डाउनलोड करना चाहते हो या फिर ज़्यादा साइज़ वाला। तो आप डेफिनेटली ज़्यादा साइज़ वाले रिसोर्सेज पैक को डाउनलोड करके देन गेम प्ले करना, क्योंकि इसमें ग्राफिक्स बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है एज़ कंपेयर टू कम साइज़ वाला रिसोर्सेज पैक। आप इस बड़े वाले को डाउनलोड करके गेम प्ले करोगे तो भाई आपको डेफिनेटली ग्राफिक्स में काफ़ी इंप्रूवमेंट तो देखने को मिलेगा ही, और उसके साथ साथ इन सभी सेटिंग्स को भी अप्लाई करना। ट्रिक नंबर फाइव के लिए आप BGMI ओपन करने के बाद सेटिंग में जाके ग्राफिक्स वाले सेक्शन पे जाएंगे तो भाई आपके फ़ोन पर जितना भी मैक्सिमम ग्राफिक्स जा सकता है उस पर आप सेट करो BGMI को, और यहाँ पे FPS को भी आप मैक्सिमम पे रखना। इससे BGMI के अंदर जितना भी मैक्सिमम ग्राफिक्स हो सकता है वो तो आपके फ़ोन पर सेट हो ही जाएगा। उसके साथ साथ पहले के चार सेटिंग्स भी आप अप्लाई कर दोगे तो भाई आपको एक सुपर वाला ग्राफिक्स अपने फ़ोन पर देखने को मिलेगा BGMI खेलते हुए, वो भी without any GFX tool और कॉन्फ़िग के, जो कि बहुत ज़्यादा डेंजरस रहता है आपके BGMI अकाउंट के लिए। और भाई अगर आपने अभी तक BGMI रूल वाला वीडियो नहीं देखा है तो भाई अभी जाकर ये वाला वीडियो देख लो, इससे आपको हर एक BGMI रूल्स पता चल जाएगा। और भाई अगर आपके फ़ोन पर BGMI लैग करता है ना तो आप सेकंड वाला वीडियो जरूर से देखना, इसके बाद से ना किसी भी फ़ोन पर लैग प्रॉब्लम एकदम से ख़त्म होने वाला है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।